हर कोई चाहता है कि अपना फेस डैजलिंग दिखे और यंग दिखे, लेकिन इसके लिए आपकी स्किन टाइट होना ज़रूरी है। अगर आपकी स्किन लूज़ हो तो आपकी स्किन यंग कहाँ से लगेगी, कैसे लगेगी, है ना? आपने सुना ही होगा कि एग हमारी हेल्थ के लिए अच्छा होता है, हमारी स्किन के लिए अच्छा होता है, हमारे हेयर्स के लिए अच्छा होता है। अगर आप अपनी स्किन को यंग एंड शाइनी बनाना चाहते हो तो इन दो इंग्रेडिएंट से आप अपनी स्किन को टाइट कर सकते हो और इसके फ़ायदे एक नहीं अनेक हैं। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, वरना आप वीडियो ख़त्म होने तक भूल जाओगे। अगर आपको वीडियो के एंडिंग में अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें। ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोस मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ, हेल्पफुल वीडियोस मैं आपके साथ शेयर करने की कोशिश करती हूँ। सो चलिए देखते हैं कि मैंने ये मास्क बनाया कैसा है, कैसे है और अप्लाई कैसे करना है और इसको रिमूव कैसे करना है, सभी कुछ आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी। सो गाइस, हमने यहाँ पर एक एग लिया हुआ है और यहाँ पर है डिस्प्रिन टैबलेट, एक ही टैबलेट काफ़ी होगी हमारे लिए। तो अब इस टैबलेट को मैं इसको ओपन करके इस टैबलेट को मैं इसमें डाल देती हूँ। ये आप देख सकते हो ये डिस्प्रिन टैबलेट है। अब इसको हम इसमें डाल देंगे। इसमें थोड़ा सा रोज़ वाटर ऐड करेंगे। ये डिस्प्रिन टैबलेट है तो आप वाटर भी ऐड कर सकते हो। ये देखिए, डिस्प्रिन टैबलेट हमारी पिंपल्स के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है। पिंपल्स पर बहुत अच्छे से वर्क करती है। पिंपल्स भी अच्छे से अपने फेस पर अप्लाई कर सकते हो, अपने पिंपल्स पर अप्लाई कर सकते हो। सो ये देखिए, इसने रिएक्ट किया और ये घुल गई। अब क्या करना है आपको, अब हम इसमें सिर्फ और सिर्फ एग वाइट ही ऐड करना है हमें। तो यहाँ से मैं इसको इस तरह से निकाल लेती हूँ। ये देखिए, इस तरह से मैंने इसको अलग कर लिया। अब मैं यहाँ पर अपना एग वाइट डाल दे रही हूँ। इतना मेरे लिए काफ़ी है तो इतना मैं ऐसे ही छोड़ दे रही हूँ। सो, अब हमें क्या करना है, इसको मिक्स कर करती जाऊँगी। अब ये अप्लाई करने के लिए रेडी है। ये हमारा डायनेमिक skin care तैयार। अब इस पेस्ट को मैं एक फ्लैट ब्रश की हेल्प से अपने फेस पर अच्छे से अप्लाई कर लूँगी। एग वाइट सालों से हमारे ब्यूटी प्रोडक्ट्स में इस्तेमाल होता आ रहा है। एग वाइट आपकी स्किन को टाइट करने के साथ साथ आपके ओपन पोर्स को भी बंद करने में हेल्प करता है। ये मास्क को सूखने लगे तो आप अपनी स्किन को एक्सट्रीमली टाइट महसूस करोगे। इस मिक्सचर को अप्लाई करने के बाद मैं यहाँ पर टिश्यू पेपर से अपने फेस को अच्छे से कवर कर लूँगी। बचा हुआ मास्क मास्क आप फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हो। हफ्ते में दो बार इसको यूज़ करना है। आप इसको पहली बार में ही फील करोगे कि ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और आपकी स्किन को instant tight and instant glow करता है, आपके वाइट हेड्स को रिमूव करता है, ब्लैक हेड्स को रिमूव करता है, आपके पिंपल्स को भी रिमूव करता है, डार्क स्पॉट्स को रिमूव करने में हेल्प करता है।
प्रॉपरली अगर आप ये रूटीन फॉलो करोगे, अपना skin care रूटीन में इसको आप शामिल करोगे तो आपकी स्किन टाइट होने के साथ साथ आपकी स्किन शाइन भी करेगी, हाईलाइट होने लगेगी। आपकी स्किन के जो भी प्रॉब्लम्स है वो धीरे धीरे करके सॉल्व होते रहेंगे। वाइट को फिर एक बार अपने फेस पर अप्लाई कर लूँगी। सबसे अच्छी बात इसकी ये है कि ये ये आपके facial hairs को भी रिमूव करता है। बिना दर्द के ये आपके facial hairs को भी रिमूव करता है। एंड home remedies की अगर मैं बात करूँ तो ये नंबर वन पर आती है। ये ट्रिक आप ज़रूर इस्तेमाल करें। सो ये देखिए मेरा यहाँ पर मास्क ऑलमोस्ट ड्राई हो चुका है। 20 से 25 मिनट के लिए आपको इसको ऐसे ही ड्राई होने के लिए छोड़ देना है। इसके बाद मैं इसको रिमूव कर रही हूँ। ये आप देख सकते हो बिल्कुल भी पेन नहीं देता है। इजीली हमारी स्किन से अलग हो जाता है, रिमूव हो जाता है। ये देखिए मैं आपको जूम करके दिखा देती हूँ कितनी ईजीली ये रिमूव हो जाता है। वाइट हेड्स black heads को भी रिमूव करता है। एंड जब इसको मैंने रिमूव तो ऐसा लग रहा था कि बेबी स्किन सॉफ्ट हो चुकी थी, मेरी स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट एंड शाइनी हो चुकी थी। नेचुरली मेरा फेस हाईलाइट लग रहा था। ये आप देख सकते हो किस तरह से इजीली रिमूव हो जाता है एंड facial hairs को भी रिमूव कर, करने में हेल्प करता है। अगर आप चारकोल मास्क अप्लाई करना नहीं चाहते हो तो आप ये वाले ट्रिक इस्तेमाल कर सकते हो। इससे भी आपको चारकोल मास्क से ज़्यादा बेनिफिट मिलेंगे और इजीली पील हो जाता है। आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने बहुत ज़्यादा जूम करके आपको दिखाया हुआ है कि ये किस तरह से रिमूव होता है। सो चलिए इसको मैंने सारा रिमूव कर लिया। इसके बाद मैं ओनली वाटर से अपना फेस धुल कर आ गई हूँ और इसके बाद आपको एक ही स्टेप लेना है, वो है मॉइस्चराइज़र का। तो मॉइस्चराइज़र के लिए मैं यहाँ पर गुड वाइब्स का aloe vera moisturiser sorry aloe vera gel use कर रही हूँ। प्लेन जेल है, ओनली एलोवेरा जेल है। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हो, इसका कलर, इसमें कोई एडेड कलर नहीं होता है। और मेरी स्किन ऑयली है तो मैं जेल फॉर्म के ही मॉइस्चराइज़र ज़्यादा यूज़ करती हूँ, मौसम के हिसाब से ही यूज़ करना होता है। सो, इसको मैं अच्छे से अपने फेस पर मसाज करूँगी और अप्लाई कर लूँगी। अपने फेस पर फेस को टच करने से ऐसा लग रहा था कि बहुत ज़्यादा मतलब स्मूथ स्किन हो चुकी थी मेरी एंड नेचुरली शाइन कर रहा था। जो भी है आप ही देख सकते हो। एंड चलिए इसको रिमूव करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो मेरी नोज़ पर कुछ ब्लैक हेड्स बचे हुए थे जो कि इसने ये भी रिमूव कर दिया है। टोटली मेरी स्किन क्लीन हो चुकी थी। और सो, चलिए अब करती हूँ मैं वीडियो का एंड। मिलती हूँ मैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.